Hey guys what's up welcome back to the third part of vector chapter. आज हम अपना एनालिटिकल मेथड कंप्लीट करेंगे। पिछली वीडियो में हमने ग्राफिकल मेथड से तीनों के तीनों लॉज समझ लिए थे, आज हम उनके डेरिवेशंस देखेंगे। तो आज की वीडियो में कई सारे न्यूमेरिकल्स होंगे, एक भी न्यूमेरिकल मत छोड़ना बिकॉज हर एक न्यूमेरिकल में एक नया कॉन्सेप्ट लगेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो हमने प्रीवियस वीडियो में आपको बता दिया था कि मेथड ऑफ वेक्टर एडिशन दो तरह के होंगे, ठीक है। हम दो तरीके से पढ़ाएँगे आपको, एक तो होगा ग्राफिकल मेथड और ज्योमेट्रिकल मेथड। इसका क्या मतलब होता है कि डायग्राम्स बनाकर आपको समझाना, सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर देना। और सेकंड मेथड होता है आपका एनालिटिकल मेथड, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपको फॉर्मूलाज बता दिए जाएँगे उन्हीं लॉज के। तो हमने प्रीवियस वीडियो में तीनों लॉज पढ़ चुके थे, ट्रायंगल लॉ, पॉलीगन लॉ और आपका parallelogram law of vector addition. तो आज हम एनालिटिकल मेथड करेंगे और डिराइव करेंगे आपके फॉर्मूलाज।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको थोड़ा सा पहले बता देता हूँ parallelogram law of vector addition के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, जब आपको दो वेक्टर्स दिए जाते थे ए और बी, और वो एक्ट करते थे एडजेसेंट साइड ऑफ पैरेललोग्राम की तरह, तो आप क्या करते थे, उनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट था, ठीक है, कॉमन पॉइंट था, वो आपका रिजल्टेंट देता था। तो आपको पैरेललोग्राम को ऐसे पूरा करना होता था, ठीक है। तो ये आपका रिजल्टेंट होता था। अब रिजल्टेंट किस चीज़ के इक्वल होता था, A vector plus B vector. जब भी कभी हम दो वेक्टर्स को प्लस करते थे तो हमें रिजल्टेंट मिलता था, जो खुद भी एक वेक्टर होता था, ठीक है। अब वेक्टर का ये जो रिजल्टेंट है, इसकी लेंथ आपको क्या देती थी, अगर आप इस लेंथ को मेजर करें तो ये आपको क्या देती थी, मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट, ठीक है। और अगर आप इसकी डायरेक्शन निकालना चाहो तो आपको ये एंगल मेजर करना होता था, जिसका नाम है अल्फा। अब ये रिजल्टेंट कैसे फाइंड करें और अल्फा कैसे फाइंड करें, अल्फा क्या देगा, डायरेक्शन। आज हम इन दोनों चीज़ों के फॉर्मूलाज डिराइव करेंगे। तो चलिए फटाक से हम फॉर्मूलाज डिराइव कर लेते हैं। अब हम डिराइव करने जा रहे हैं formulas for the resultant and direction of resultant, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट निकालते थे अल्फा से, तो क्या था, डिराइव कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको हमेशा ऐसे दो वेक्टर्स दिए जाते थे। देखो फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, फिगर हमेशा साफ सुथरी बनाया करो, ठीक है। दो वेक्टर्स दिए जाते थे और जिनका टेल से टेल जब मिले रहते थे तब लगता था पैरेललोग्राम लो, ठीक है। और यहाँ से एक रिजल्टेंट निकलता था जो कि था diagonal of, diagonal of parallelogram, ठीक है। यहाँ इस और इसका डायरेक्शन होता है कुछ ऐसा, ठीक है। और मान लो ये दोनों जो वेक्टर हैं इनके बीच में क्या एंगल है, थीटा। इन दोनों के बीच का एंगल बता रहा हूँ मैं, थीटा, ठीक है। आपको डिराइव करने के लिए क्या करना होगा, first of all you have to extend this line like this, ठीक है। और ऊपर से एक क्या कहते हैं परपेंडिकुलर गिरा देना इस लाइन पे, ठीक है। इसको इस तरीके से एक्सटेंड करना है, बतेरा गया होगा टेंथ क्लास में लाइंस एंड एंगल्स में, ठीक है। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा पहले नामकरण कर लेते हैं इसका, ओ इसको नाम देते हैं एम, इसको पी, ठीक है, इसको दे देते हैं एन, बस इतना बहुत है, ठीक है। अब ये जो नॉर्मल इसके ऊपर लाइन के ऊपर गिरा है, ये कितने एंगल पे होगा, 90 डिग्री एंगल पे होगा ना। अब हमें क्या करना, और ये थीटा, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी तो थीटा होगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एम पी और एन पी, एन पी और एम पी ये साइड्स हमें फाइंड करनी है। हम इसको अलग से ड्रॉ कर लेते हैं पहले ट्रायंगल को। देखो एन पी और ये क्या था एम और ये क्या था थीटा, ये था आपका 90 डिग्री। अब मुझे बताओ जब ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें थोड़ी सी ट्रिग्नो लगा लें क्या, चलिए लगा लेते हैं। तो हमें एम पी फाइंड करना था तो एन पी। अब ऐसी कुछ रेशियोज उठानी है हमें ट्रिग्नोमेट्री की, जैसे साइन कोस थीटा होती थी ना, ऐसी उठानी है जिसमें बेस आ जाए और आपका हाइपोटेनस आ जाए, ओ बे, बेस आ जाए और आपका परपेंडिकुलर आ जाए। तो चलिए तो हम उठा लेते हैं कॉस थीटा, ठीक है। कॉस थीटा क्या होता था, बेस अपॉन हाइपोटेनस। बेस क्या है आपका एम पी, और हाइपोटेनस बताओ, ये है हाइपोटेनस, ये क्या है, अगर ये बी वेक्टर है तो ये भी बी वेक्टर ही नहीं होगा क्या, ये देखो दोनों एडजेसेंट साइड्स है ना, तो ये, ये भी वेक्टर है तो ये भी वेक्टर होगा, तो ये भी आपका बी वेक्टर हुआ। तो नीचे लिखना है आपको बी वेक्टर, ठीक है। तो यहाँ से आपका एम पी की वैल्यू आ सकती है, आ सकती है बड़े आराम से, M P equals to B cos theta. B को मैंने क्या करा, ये उधर भेज दिया, ठीक है। तो आपके पास एम पी की वैल्यू आ गई। अब हमें फाइंड करना है आपका हाई परपेंडिकुलर, ठीक है। ये कैसे फाइंड होगा, यहाँ पर आप साइन थीटा लगा लीजिए, sine theta equals to Pandit Badri Prasad Har Har, ठीक है, भोले, ठीक है। परपेंडिकुलर आपका यहाँ पे आ गया, हाइपोटेनस आपका यहाँ पर आ गया। अब परपेंडिकुलर आपका क्या था, एनपी, हाइपोटेनस क्या था, बी वेक्टर, और ये इक्वल था साइन थीटा के। यहाँ से आपका एनपी आ जाएगा, क्या आएगा, बी साइन थीटा। वैसे जब अगले आ, मेरे ख्याल से दो तीन पार्ट्स बार जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा ना रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर की, वहाँ पे आप डायरेक्ट देखते ही बता दोगे कि ये बी कॉस थीटा होता है, ये एंगल के सामने वाला बी कॉस थीटा होता है, और ये आपका बी साइन थीटा होता है, ठीक है। वहाँ पे तो आप ऐसे ही बता दोगे डायरेक्ट। चलिए आपने यहाँ तक तो अब डिराइव कर लिया। अब हमें देखिए, ठीक है, ये दोनों साइड्स हमें पता चल गई। अब हमें क्या करना है, ये आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है O N P, O N P, ठीक है। इसको हम यहाँ पर एक बारी ड्रॉ कर लेते हैं, ऐसे अलग से ड्रॉ कर लेते हैं, O N P. N P क्या था, अभी अभी निकाला था, बी साइन थीटा, ठीक है। अब ये देखो एम, यहाँ पे एक बीच में एम पॉइंट भी था, ठीक है। एम पी क्या था आपका, बी कॉस थीटा, अच्छा, और ये क्या था, A vector equal to A vector. अब क्या करना है हमें, हमें आपका, और ये क्या था, रिजल्टेंट था, देखो ये रिजल्टेंट था ना। चलिए अब हमें आपको रिजल्टेंट फाइंड करके दिखाना है। तो इस ट्रायंगल में हम वो पाइथागोरस थ्योरम नहीं लगा सकते, तो चलिए लगा लेते हैं।
देखो पाइथागोरस थ्योरम कैसे लगेगी, R square equals to O P square plus N P square, ठीक है। आर क्या है आपका, ओ एन, ओ पी क्या है आपका, O P, O P square, वैसे ऐसे लिख लीजिए, देखो O M plus M P इसका whole square plus N P का स्क्वायर, एन पी क्या है, फिलहाल इसको एन पी लिख लेते हैं, ठीक है। अब हमें वैल्यूज रखनी है, ओ एन की वैल्यू क्या है, आर, इसका स्क्वायर, ओ एम क्या था आपका, ए वेक्टर, ठीक है, ओ एम, ओ एम था आपका ए वेक्टर प्लस अब आपका एम पी क्या था, बी कॉस थीटा, इसका whole square plus N P क्या था आपका, बी साइन थीटा, इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, खाली मैथ्स है बढ़िया वाली। देखो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी यहाँ पर लगेगी, ठीक है, A square plus B square plus two A B, A B क्या है आपका पूरा का पूरा, बी आपका पूरा ही है, बी कॉस थीटा, ठीक है, ये मैंने रख दिया। अब इसका स्क्वायर कर दो, B square sine square theta, देखो यहाँ पर दोनों का स्क्वायर है ना, इसलिए दोनों का स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। अब हम फाइंड कर लेते हैं आगे। अब देखिए क्या करना है आपको, ए स्क्वायर को अलग से लिख दो। अब देखो बी स्क्वायर जिस जिस पे है, इस पे पास है, इसके पास है, इसे एक साइड ले आओ, इसमें से मैं बी स्क्वायर कॉमन ले ले रहा हूँ, क्या बता, cos square theta plus sine square theta. कुछ खुशी सी हुई? हुई? अगर हुई है तो आप अच्छे बच्चे हो, नहीं हुई तो आप गंदे बच्चे हो, क्योंकि टेंथ क्लास की आइडेंटिटी है, इक्वल हो जाता one, cos square theta plus sine square theta equals to one होता था, ठीक है। A square plus B square plus two A B cos theta, R ये रहा। देखो यहाँ पर आर स्क्वायर था, यहाँ पे मैं खाली आर लिख रहा हूँ क्योंकि ये जो आर स्क्वायर है ना ये इधर चला गया और इधर आके स्क्वायर क्या बन जाता है, रूट। तो ये आ गया आपका रिजल्टेंट फाइंड करने का formula, ये निकालना था आपको, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं डायरेक्शन, ठीक है। डायरेक्शन कैसे निकलती थी, वापस से यहीं पर आ जाते हैं। ये जो आपका आपने ये बनाया था ये आपका था रिजल्टेंट ओ एन, रिजल्टेंट था ना। अब ये अल्फा एंगल मतलब ये ए के रिस्पेक्ट में कितना ऊपर है रिजल्टेंट, कितना एंगल बना रहा है, यही आपका डायरेक्शन बताता था। अब हमें डायरेक्शन ही फाइंड करनी है, तो चलिए कर लेते हैं। देखो एंगल फाइंड करने के लिए in triangle O N P, बार बार मैं फिगर बना रहा हूँ क्योंकि फिगर से सारे काम इजी हो जाते हैं। और एक बात और ध्यान रखना, ये जो ट्रिग्नोमेट्री रेशो लग रही है ना, ये क्यों लग रही है, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, इतना तो पता ही होगा। चलो ये आपका रिजल्टेंट था, ये बी साइन थीटा था, ये प्लस बी कॉस थीटा था, ठीक है, मतलब वो अलग था ना, ओ एम, एम पी था, एम पी, तो मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब क्या करना है आपको, यहाँ पर ना टेन अल्फा लगा दो, टेन अल्फा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यही तो होगा। परपेंडिकुलर क्या है? एनपी, बेस क्या है? ओपी, ठीक है। एनपी किसके इक्वल है? बी साइन थीटा के। ओपी किसके इक्वल है? OP A plus B cos theta के। लो भाई, तुम्हारा आपका एंगल का भी formula आ गया। कई जगह तुम्हें ऐसे भी लिखा हुआ दिखेगा, देखो ऐसे, alpha equals to tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta, ऐसे लगाई देगा। अगर आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चैप्टर पढ़ लिया है तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। अगर नहीं पढ़ा है ना, आज मैं एक लिंक दूंगा नीचे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखने के लिए, वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। ये आपको कई जगह ऐसे भी दिखेगा। तो आपका एंगल के लिए ये formula है और रिजल्टेंट के लिए ये formula है। बस यही था आपका डेरिवेशन। अब कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा, two forces each of magnitude ten newton act at a point, act at a point as shown, मतलब शोन देखो ये है फिगर आपकी, ठीक है। फाइंड द रिजल्टेंट, रिजल्टेंट हमें फाइंड करना है, तो लगा देते हैं पैरेललोग्राम लो। ये दो मान लो आपके वेक्टर्स हैं, इनके बीच में एंगल है सिक्सटी, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना है? रिजल्टेंट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पैरेललोग्राम हम लॉ हम लगाते हैं, पीछे हमने डेरिवेशन अभी किया था, formula वहां से निकल गया। तो डायगोनल हमें रिजल्टेंट देता था, ठीक है। डायगोनल की लेंथ हमें मैग्नीट्यूड देता था रिजल्टेंट का, और डायगोनल का ये जो एंगल जितने एंगल पे होता था ना नीचे रिस्पेक्ट टू इस वेक्टर के रिस्पेक्ट में कितने एंगल पर होता था, जिसे हम कह देते हैं अल्फा, वो आपका डायरेक्शन देता था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कुछ नहीं, हमें खाली formula लगाना है जो अभी हम सीख के आए हैं। R square equals to A square plus B square plus two A B cos two A B cos theta, ठीक है। बस ये हमें formula लगाना था। आर स्क्वायर अभी हमें नहीं पता, वही तो निकालना है। ए का स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर कितना हुआ? हंड्रेड। बी का स्क्वायर हंड्रेड, क्योंकि बी हमारा टेन न्यूटन है, ठीक है। और टू ए क्या है आपका? टेन, बी क्या है आपका? Ten into ten cos theta. अब यहाँ पर कौन सा थीटा रखना होता है? देखो ये सिक्सटी डिग्री जो आपको गिवन है, आपको यहाँ पर वो रखना होता है, दो वेक्टर्स के बीच का एंगल यहाँ पर आपको रखना होता है, ठीक है। तो कॉस सिक्सटी, अच्छा अब यहाँ पे ना आपको कॉस सिक्सटी की वैल्यू याद होनी चाहिए तभी आप कर पाओगे, ठीक है। Two hundred plus two into ten into ten, hundred, two hundred, अब इंटू सिक्स, मतलब कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है? हाफ। अच्छा ठीक है, कितना आ गया? थ्री हंड्रेड। ये आपका आ गया मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करके। अब आपको क्या करना है, आर रूट इधर आ जाएगा, आर स्क्वायर था ना, देखो इधर आर स्क्वायर था, आर का स्क्वायर का इधर आ जाएगा, वो क्या हो जाएगा रूट, तीन सौ का रूट क्या होगा, ये होगा I think two root three. निकाल लेना भाई, रूट नहीं मैं निकाल के दिखाऊंगा, ये बहुत छोटी चीज़ थी। तो आपका रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड आ गया। अच्छा अब आपको डायरेक्शन फाइंड करनी थी, तो डायरेक्शन हम फाइंड कर लेते हैं।
देखो डायरेक्शन का क्या formula था, tan alpha equals to B sine theta plus A B cos theta, ये था आपका formula, ठीक है। चलिए अब आपका बी क्या था, टेन था, साइन थीटा मतलब साइन सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री एंगल था ना। अब ए क्या था आपका टेन, बी भी आपका टेन था, और कॉस सिक्सटी, इसे आपको सोल्व करना है खाली। साइन सिक्सटी की वैल्यू, ये वैल्यूज ना आपको याद रखनी होंगी, अगर नहीं आती तो मैं टेबल की भी, टेबल, टेबल कैसे बनाते हैं वो भी आपको उसका एक लिंक नीचे डाल दूंगा वीडियो का, वो वहां से देख लेना, ठीक है। अब कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या आती है, हाफ, इसे सॉल्व करना है, टू फाइव ज़ा, टू फाइव ज़ा, ठीक है, फाइव रूट थ्री आ गया, ये क्या आ गया, five into fifteen into two, ten plus five, ठीक है। इसे सॉल्व करना है आगे, फर्दर सॉल्व करो। देखो फिफ्टीन है, सॉरी फाइव है, फाइव, ठीक है, यहाँ टू फाइव जगह है ना, और ये क्या था यहाँ पर प्लस है, प्लस, ठीक है। चलिए five root three upon fifteen, तो देखो क्या आ गया, fifteen root three, five one ज़ा थ्री ज़ा रूट थ्री। अब ये जो थ्री है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, root three into root three, root three into root three क्या होगा, थ्री होगा, तो एक रूट थ्री एक रूट थ्री गया, वन अपॉन रूट थ्री। अब ये सब किसके इक्वल आता है, टेन अल्फा के ना, तो अब यहाँ पर भी एक ट्विस्ट है, टेन अल्फा इक्वल्स टू, अब ये वन रूट थ्री कौन से टेन की वैल्यू होती है, टेन थर्टी की वैल्यू होती है ये, तो मैंने सिंपली ऐसे रख दिया। अब ना ये टेन से टेन हमें कभी भी काटना नहीं होता, यहाँ डायरेक्ट आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। अब आपको यहाँ से डायरेक्शन भी पता चल गई। तो बस अब हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन है हमारा, two forces whose magnitude are in the ratio of 3.5, ठीक है, give as, give a resultant, resultant दे रहे हैं वो दोनों 28 न्यूटन का, ठीक है। If the angle of their inclination, मतलब उनके बीच का एंगल है जो वो क्या है 60 degree, find the magnitude of each of force, magnitude बताना है ईच ऑफ फोर्स के। ईच ऑफ फोर्स मतलब आपके पास मान लो दो फोर्स हैं ए और बी, या फिर एफ वन और एफ टू, जिनके बीच का रेशो क्या है F one upon F two क्या है थ्री रेशो फाइव, ऐसे ही तो होगा। अब ये जो थ्री, अब ये जो थ्री रेशो फाइव है ये कुछ कटिंग करके आया होगा, ठीक है, ये एक्चुअल में एफ वन थ्री तो होगा नहीं और एफ टू फाइव तो होगा नहीं, ठीक है। तो हम लेट कर लेते हैं एफ वन हम लेट कर लेते हैं थ्री एक्स और एफ टू हम लेट कर लेते हैं फाइव एक्स, ठीक है। ये कुछ हमने एज्यूम कर लिया कि एफ वन ये है एफ टू ये है। अच्छा, इनके बीच का रिजल्टेंट जो मिला वो ये है, थीटा आपको दे दिया 60 डिग्री। अब हम formula वही लगाते हैं, देखो आपको formula ही तो पता है और आप क्या कर सकते हो इसमें, तो डायरेक्ट formula लगाया करो।
ठीक है? एफ़ टू का square plus two F one F two cos theta. Parallelogram law है ये। फिगर भी बनाऊँ क्या? देखो ऐसे होगा कुछ, ठीक है? सिक्सटी डिग्रीज के बीच का एंगल है, ये ऐसे रिजल्टेंट है, ये आपने पूरा कर दिया पैरेललोग्राम लो। बस ये आपको निकालना है इन दोनों का मैग्नीट्यूड। ये F1 है, ये F2 है, इन दोनों के बीच का मैग्नीट्यूड, इन दोनों का मैग्नीट्यूड आपको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? आर वन आपको गिवन था ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे। एफ़ वन कितना था? एफ़ वन थ्री एक्स का होल स्क्वायर। एफ़ टू कितना था? फाइव एक्स का whole square plus two F one कितना था? थ्री एक्स। एफ़ टू कितना था? फाइव एक्स कॉस थीटा। पिछले क्वेश्चन में बताया था थीटा क्या होता है? इन दोनों के बीच का वेक्टर एंगल, दोनों के वेक्टर के बीच का एंगल जो क्या है 60 डिग्री। चलिए अभी ना इसकी स्क्वायरिंग खोलना मत, देखो आगे ना चमत्कार होते हैं कई सारे, ठीक है। तो क्या होगा ये नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये क्या होगा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये क्या होगा टू थ्री ज़ा सिक्स, या फिर रुक जाओ थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन कर लो, इतना कर लो, चलो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर। तो एक्स एक्स को भी तो होगा। कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है जल्दी बताओ, हाफ, ठीक है। अभी टू से टू गया, चलिए ट्वेंटी एट का स्क्वायर बचा equals to nine x square. देखो nine x square plus twenty five x square plus fifteen x square कितना हो जाएगा, नौ प्लस पच्चीस चौंतीस प्लस पंद्रह फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर। अब ये आ गया, ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर है, स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा, या फिर दोनों तरफ आप रूट ले लो, ठीक है, वही सेम बात है यार। अब ये जब स्क्वायर से दोनों तरफ रूट लोगे ऐसे, तो ये स्क्वायर से ये तो कट गया और ये स्क्वायर से ये कट गया, अंदर क्या करेगा फोर्टी नाइन, क्योंकि इसका थोड़ी ना था। अब अगर आप इसको फोर्टी नाइन को ऐसे ऐसे लिख सकता हूं मैं, ठीक है, अब इसका रूट कर दूं ये कट जाएगा, तो क्या आएगा twenty eight equals to seven x, ठीक है। अब क्या करना है, सेवन फोर जा, तो एक्स क्या आ गया आपका फोर, ठीक है। अब आपका देखो वापस से ऊपर आते हैं हम, देखो एफ वन आपका कितना गिवन था थ्री एक्स, तो एक्स की जगह अब आप फोर रखेंगे तो क्या आएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, और ये एक्स की जगह फोर रखेंगे तो क्या आ जाएगा फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो दोनों का आपका मैग्नीट्यूड पता चल गया। बस यही था आपका क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था ना।
तो अब आपके पास आते हैं कुछ स्पेशल केसेस। ये स्पेशल केसेस किसके लिए हैं? ये जो आपने पैरेललोग्राम लॉ का ये formula पढ़ा ना, r equals to A square plus B square plus two A B cos theta, ये जो कॉस थीटा है, यहाँ पर अगर थीटा जीरो डिग्री हो, 180 डिग्री हो या 90 डिग्री हो, इसके हमें केसेस पढ़ने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने केसेस। तो हमारा पहला केस है when two vectors are acting in a same direction then theta is zero. तो चलिए वीडियो समझते हैं।
चीजें ना आपको पता होनी चाहिए, जो अगर आप पहली वीडियो से मेरे साथ हो ना तो आपको पता होनी चाहिए, मैंने बताया था। अब देखो जब दो दो वेक्टर्स सेम डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं, सेम डायरेक्शन है ना दोनों की, ये ए वेक्टर मान लो, ये बी वेक्टर मान लो, तो इनके बीच में क्या एंगल होगा भाई, जीरो ही तो होगा। दो लाइन के बीच का एंगल बताना जरा, वो पैरेलल हो, जीरो ही नहीं है, इनके बीच तो कुछ एंगल ही नहीं बन रहा। अगर मैं इसको पैरेलल शिफ्ट करके, मान लो ये वेक्टर है, इसको पैरेलल शिफ्ट करके बी को पहले आगे ले आऊं फिर ऊपर ले जाऊं, तो इसका रिजल्टेंट कुछ ये होगा।
अब अगर मैं इसका रिजल्टेंट फाइंड करता हूँ तो क्या आएगा? A square plus B square plus two A B cos theta की जगह क्या आएगा? ज़ीरो because दो वेक्टर के बीच का एंगल ही तो हमें यहाँ लिखना होता है, जो कि है ही नहीं कुछ भी तो ज़ीरो अब कॉस ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है? वन वन होती है कॉस ज़ीरो की वैल्यू याद रख लेना, ठीक है? अब ये कुछ आपका ऐसे हो जाएगा A square plus B square plus two A B अब जरा मैथ में अगर आप ठीक हो तो आपको पता चल गया होगा देख के ये क्या हो जाएगा। ए प्लस बी की आइडेंटिटी नहीं है खुली हुई। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square plus two A B हमने इसको बाँध कर लिख दिया। अब स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो आर क्या आ गया आपका? ए प्लस बी अब ये जो आपका रिजल्टेंट की वैल्यू आई है ना ये ए प्लस बी इसी वैल्यू को हम क्या देते हैं? मैक्सिमम वैल्यू जो आपकी रिजल्टेंट की मैक्सिमम वैल्यू होगी ना, वो अगर आप ए प्लस बी करोगे तो आपकी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी, ठीक है? अब हम बात करते हैं सेकंड केस की। सेकंड केस क्या कहता है? When two vectors are acting in opposite direction अब देखो, एक ये वेक्टर हो गया ए और एक ये वेक्टर हो गया बी ठीक है? दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है ना? दोनों एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा, तो इनके बीच का एंगल क्या होगा? ये होगा ना, ये क्या है? 180 डिग्री। तो बस अब हमें इसे फाइंड करना है। आर स्क्वायर इक्वल इनका रिजल्टेंट फाइंड करना है। A square plus B square plus two A B cos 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 180 degree, क्योंकि ए स्क्वायर ए ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल हमें यहाँ लिखना होता है ना। अब कॉस 180 की वैल्यू याद रखना क्या होती है? माइनस वन। देखो ये सब चीज़ें याद करते चलो, अगर आप इलेवेंथ में नए आए हो तो आपको ये चीज़ें याद ही करनी पड़ेंगी, क्योंकि क्वाड्रेंट रूल अगर पढ़ लिया है तो याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए अब A square plus B square, अब देखो two A B cos eighty की वैल्यू क्या बताई? माइनस वन, तो ये माइनस का साइन आ जाएगा। अब रूट इधर आ गया, आर की वैल्यू आपकी ये आ गई। अब ये भी कुछ जाना पहचाना तो लग ही रहा होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर नहीं है, ये होल स्क्वायर है ना। चलिए अब क्या है, ये स्क्वायर से रूट कर जाएगा, r equals to A minus B. अभी जो ए माइनस बी आपका वैल्यू आया ना, ये क्या देगा आपका? मिनिमम वैल्यू ऑफ रिजल्टेंट, ठीक है। ये मिनिमम वैल्यू देगा ऐसे, ठीक है। अब इसको थोड़ा और अच्छी तरीके से समझते हैं, चलिए।
तो ये क्या था? Maximum value of resultant is equal to the sum of two given vectors. मतलब अगर आपको दो वेक्टर्स दिए जाते हैं, आप उसका सम करेंगे ना वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन के द्वारा, ठीक है, तो ए प्लस बी आपका मैक्सिमम वैल्यू देगा और ए माइनस बी आपका मिनिमम वैल्यू देगा। तो आपका जो रिजल्टेंट होगा ना वो हमेशा ए माइनस बी से तो बड़ा होगा और या फिर इक्वल, और ए प्लस बी से छोटा या फिर इक्वल, ठीक है। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन करते हैं, वहां से हमें क्लियर होगा।
ये देखो आपको ना दो वेक्टर दे दिए जाते हैं, the resultant of A and B vector can never be, मतलब आपको दो वेक्टर दे दिए डायरेक्ट, ठीक है, जिसका मैग्नीट्यूड का है, इसका तो थ्री है और इसका फोर है, ठीक है। अब इनसे पूछ लिया जाता है आपसे कि इनका रिजल्टेंट क्या नहीं हो सकता, तो आपको पत, मैंने बताया था मिनिमम वैल्यू इनकी क्या हो सकती है, जब ए माइनस बी ये तो मिनिमम वैल्यू देगा और ए प्लस बी क्या देगा, मैक्सिमम वैल्यू। तो आप कर लो ना इसको, ए प्लस बी क्या होगा, three four four plus three seven, और ये minimum value four minus three one, ठीक है। अब जो आपका रिजल्टेंट होगा इन दोनों के बीच में लाई करेगा ऐसे, ठीक है। तो वन से सेवन तक आपका रिजल्टेंट हो सकता है। अब आपके ऑप्शंस देखिए, two unit, six unit, three unit, nine unit. अब बताओ सिक्स टू यूनिट तो इसके बीच में लाई करता है वन के सेवन के बीच में, और सिक्स भी लाई करता है वन के सेवन के बीच में। देखो इनके बीच में क्या क्या नंबर लाई करते हैं, तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। अब ये सारे के सारे नंबर इसके बीच में लाई करते हैं। देखो इन्होंने टू पूछा है, सिक्स पूछा है, अब नाइन पूछा, नाइन नहीं है, थ्री भी पूछा, थ्री भी है, तो नाइन इसका आंसर होगा, can never be nine. Next question है, which pair of the following forces will never give the resultant force of two newton. ठीक है, ये आपको ऑप्शंस दे दिए फोर्सेस के पेयर के, ठीक है। ये मान लो ए वेक्टर और बी वेक्टर के आपको पेयर दे दिए और आपसे पूछ लिया कि इनका रिजल्टेंट कब कौन सा पेयर टू न्यूटन नहीं देगा, ठीक है। तो पहला पेयर है आपका two newton and two newton, तो आप इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकाल लो। मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, टू प्लस टू फोर, ठीक है, और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, टू माइनस टू जीरो, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या था आपका, जीरो आर टू, क्योंकि वन प्लस वन तो टू हो गया मैक्सिमम वैल्यू, और वन माइनस वन जीरो हो गया। ये ऐसे कर रहा हूँ ना, ए माइनस बी आपका मिनिमम वैल्यू देती थी, ए प्लस बी आपका मैक्सिमम वैल्यू देती थी। अगर वीडियो ना समझ में आ रही है तो एक बार रिपीट मारना, ठीक है। तो थर्ड पार्ट आपका क्या होगा, टू, क्यों होगा ये, क्योंकि three plus one four, three minus one two, ठीक है। अब फोर्थ पार्ट आपका क्या होगा, थ्री आर फाइव, क्यों होगा, क्योंकि वन प्लस फोर फाइव और one, four minus one three, ठीक है। अब ये तीनों, ये चारों आपके पास आंसर आ गए। तो पहले पार्ट में आपका देखो zero one two three four, ये पांच चीजें आ रही हैं और इसमें टू आ रहा है। इसने क्या पूछा, जिस जो ना दे सके जो पेयर, ठीक है। सेकंड पार्ट में जीरो वन टू तीन चीजें, टू आ रहा है, ठीक है। थर्ड पार्ट में टू थ्री फोर, इसमें भी टू आ रहा है, ठीक है। फोर्थ पार्ट में देखो तीन चार पाँच, इसमें टू नहीं आ रहा, तो यही पार्ट आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the maximum and minimum magnitude of the resultant of two given vectors are, मतलब जो मैक्सिमम है ना, मैक्सिमम रिजल्टेंट, वो तो है आपका सेवनटीन, और आपका मिनिमम रिजल्टेंट क्या है, सेवन। अब इसने क्या पूछा, if this two vectors are at right angle, मतलब ये जो दो वेक्टर हैं ये राइट एंगल पे है, नाइन्टी डिग्री पे है, दो वेक्टर्स, इनके बीच का रिजल्टेंट कुछ ऐसे होगा, ठीक है। To each other the magnitude, तो हमें फाइंड करना है magnitude of the resultant, resultant का मैग्नीट्यूड हमें फाइंड करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो आपको दो इक्वेशंस दे दिए, ठीक है।
ठीक है, और इन यह क्या दे दिया? मैक्सिमम वैल्यू, ये मिनिमम वैल्यू। आप इससे बी की वैल्यू, ए की वैल्यू और बी की वैल्यू निकाल सकते हो ना एलिमिनेशन से। ये कट जाएगा, कितना आएगा? टू ए इक्वल सत्रह प्लस सात, कितना आएगा? तेईस, ठीक है, तेईस आएगा, चौबीस आएगा, अरे भाई चौबीस आएगा यार। A equals to two one ज़ा टू टू ज़ा, ए कितना आ गया? ट्वेल्व। अब यहाँ ए ट्वेल्व यहाँ पर रख दो, ठीक है, ट्वेल्व, और इधर जाएगा तो माइनस ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व तो आपका बी आ जाएगा फाइव आ जाएगा, हाँ बी फाइव आ गया, ठीक है। अब इन्होंने क्या पूछ लिया आपसे, क्या पूछा था? मैग्नीट्यूड पूछा था आर का, तो कुछ नहीं, formula लगा दो पैरेललोग्राम लॉ का, R equals to root A square plus B square plus two A B cos theta कितना है? थीटा दो वेक्टर के बीच का एंगल 90 डिग्री, ठीक है। ए कितना है? ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, ये ना याद कर लो ऐसे, ठीक है, डायरेक्ट ना स्क्वायर याद कर लिया करो। बी का square twenty five, two A B cos theta. अब वैल्यू पुट करने से पहले जरा ये देखो कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जल्दी बताओ। कॉस 90 की वैल्यू होती है जीरो, तो जीरो से जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरी टर्म जीरो हो जाएगी, खाली आपके पास ये बचेगा आर। तो आर कितना हो गया? 169 रूट में, तो आर क्या आ गया आपका? 13, तो यही है आपका मैग्नीट्यूड।
तो फ्रेंड्स आज हमने लॉज ऑफ वेक्टर एडिशन का एनालिटिकल मेथड कंप्लीट कर लिया, हमने डायरेक्शन निकालनी सीख ली, हमने formula सीख लिया, हमने रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड लगाना सीख लिया, निकालना सीख लिया, ठीक है। अगली वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, न्यूमेरिकल्स आप ट्राई करो, न्यूमेरिकल से आपके सारे सारे बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, और वो मिनिमम और मैक्सिमम वाली वैल्यू जो मैंने आपको बात बताई थी ना, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उनके ऊपर आपके एग्जाम्पल्स आते हैं, क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए इसी के साथ एंड करते हैं अपना video. Thank you so much for watching, bye.